ग्रीन वेली स्कूल संचलक की लापरवाई के कारण एक बड़ा हाथसा हुआ है हम आपको बता दें कि स्कूल बस पलट गई है ड्राइवर श्राप पीकर स्कूल बस चला रहा था जानकारी के अनुसार बस के अंदर करीब 20-26 शात्राइं बैठे थे इसमें दो बच्चों को चोटे आई है जिनका उपचार NTPC प्लांट के हस्पिटल में किया जा रहा है शात्रों के दोरब बताये गए कि ड्राइवर राजू निवा सी मुल्थान श्राप पीकर स्कूल बस चला रहा था जिससे ये घटना घटी बताया जा रहा है कि स्कूल संचलक की लापरवाई के कारणी हाथसा हुआ स्कूल संचलक दोरब बस के ड्राइवर की जानकारी रखना चाहिए कि हमारा कौन सा ड्राइवर श्राप पीकर चला रहा है ऐसे ड्राइवरों को तुरंत नोकरी से बाहर कर दिया जाए प्रबंदन की गलती का खाम्याजा छात्र छात्राओं के घरवालों को भी भूगतना पड़ता है यह तो इश्वर की क्रपा रही कि बच्चों को ज़्यादा चोट नहीं आई और सभी सुरक्षित हैं गस्रावत से खिल खान करेंब देख्राइवर के साथ पर लेड़े दे ड्राइवर को सीदा सर ने उसको मूह के खपड मारी तब तक उसको सीदा आया तब जाके फिर और सर ने इस्टेरिंग गुमाया और गाड़ी गड़े में गई और पल्टी खाई गाड़ी आगे जाके प्रिकेट आगा है और गड़े पांचाथ फीट पर हाई वाल्टेज का पोल्टा अगर उससे ठकला जाथी तो एक भी बच्चा नी बस ना ताना बेड़े आंतरगत ग्रीन वेली इस्कूल की एक बस पलटने की घटना व् कि सूशना प्राप्त हुई थी तत्काल पुलिस बल घटना इस्तल पहुंचा है उसमें जो है चार बच्चों को माइनर इंजूरीज थी जिनको इलाज के उपरांत वापिस उनके घर भेज दिया गया है और जो बस का वहांचालक है उसकी ग्रफतारी अन्य वैदानी कारव सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें हुआ हुआ है